ऐसा है, आज मैंने स्टेटमेंट देखा, यह साम पिटर ड्रका, कैसा बैक्ती है पता नहीं है, उन्होंने बोला कि नौट हिसका लोगों को साइनीज जैसा देखता है, मेरा सहरा मैंने आइना में देखा, और मैंने ही मेरा पता सला कि मुझको असामी जैसा लगता है, मुझक साइनिस जैसा नहीं देखता है पता नहीं वह बैक्ति का क्या है एक रेशिस कॉमेंड है हमें डुक देने वाला कॉमेंड है और साइनिस का साथ हमारा सिमिलरीटी धुन के what he tried to prove पता नहीं उनका दिमाग में क्या है लेकिन एक बाद जरूर है राहूल गान्डी का एरे गेरे में जो भी लोग रहता है उनका जो नौठिस का उपर जो उनका डिस्ट्री है या नौठिस को जो देखने का जो उनका तरीका है यह बहुत ही गलत है वो हमेशा नौठिस क लोगों को इंसाल करता है, कभी बोलेगा यह चाइनिज जैसा दिखता है, कई बोलता है क्या वो भारत में है, ऐसे वो हर ताइम राहुल गांडी और उनका जो एरेगेरे में लोग रहता है, नोट इसको इंसाल करते ही रहते हैं, और यह जो सैंपित्रोडा का आज जो बायान यह racist है, condemnable है, और सोभा भी नहीं देते है, और मैं Sam Pitrada को बोलना साता हूँ, कि आप कभी नौठिस में आये, नहीं आये, पता नहीं, but नौठिस का लोग जो है, हम लोग proud Indian है, और मैं बोल सकता हूँ, as a Assamist, I am a proud Assamist, Manipuri लोग बोलेगा, we are a proud Manipuri, Nagas will speak that they are proud Naga, but yet we are proud Indian, कभी हमारा आप इंडियन ने इसको, या हमारा जो नाशनलिस्त, हमारा जो एमोशन है, सेंटिमेन है, इसको आप सैलेंज मत किजी, sir, if people go to other state as well, they also get some remarks like Chinese, like, notice people, what as a place of notice people? वो था, that was the story of ten years back, अभी वो नहीं बोलता है, that we have overcome that racism, last 10 साल में मोडी जी का जो एक प्रयाज हुआ, not his को mainstream करवाने में, वो सफल हुआ, कोई आज racism का कोई case आते ही नहीं, बट अगर racism Sam Petroda रहुल गंडी शुरू करेगा, तब तो पुरा डेस में और फैलेगा, यह जो हमने, जो stories को हमने cross करके आया, 10 साल पहले उसको हमने समाप किया, लोगों ने समझने लगा कि not his is a integral part of this country, और कोई लोग signage जैसा नहीं देखता है, हमारा एक अपना फैसर है, जैसे तमिल नादू का लोगों का एक अपना colors है, अपना फैसर है, not Indian का logo का होगा, इसनी इडिया का logo का होगा, not इडिया का logo का होगा, but these are origin to India, यह इंडिया का ही color है, यह इंडिया का ही सहरा है, यह इंडिया का ही, आपका physical जो भी appearance है, it is essence is truly Indian, तो यह जब Sam Pitroda वो नहीं समझता है जो राहूल गांडी का सबसे करीब एडवाइजर है वो नहीं समझता है तो बाकी लोग तो नहीं समझना आए वेरी वीटिज आप यू कन अप्रिशेट डेट राहूल गांडी ऑक्सपोर्ट में जाकर के इंडिया का डिवाइट करने का बात करते हैं और यहां पर Sam Pitroda टुक्रे टुक्रे प्रोपागंडा एक्चला रहा है देखे Sam Pitroda राहूल गांडी दो बैक्ती नहीं है राहूल गांडी का फ्रेंड फिलोसोफर गाइज है Sam Pitroda वो जो इनहेरिटेंस टेक्स का बात बताया कॉंग्रेस ने क्या अभी तक उनको इंडियान आवर्सिस कॉंग्रेस का पोस्ट से हटाया क्या आज भी हमारा नौटिस का लोगों को एतना इंसाल करने का बाद जैराम रमेश ने क्या तूइद दिया है कि हम इससे एक नहीं हूँ बत वाट बाद नेक्स टेप वाई यू आ नौट डिजोनिंग इंग वाई यू आ नौट ट्रोइंग इंग आउट फॉम इस पोस्ट और वाट केपासिटी इस पीकिंग उसका क्या है तो वो तो खूद ही अपना नाम भी सेंस करके बैठा हुआ है उनका नाम अलग है मैंन नाम को ही और सेंस कर सकता है वो तो डेस को भी टुकरे टुकरे कर सकता है यह यूजलेस इशू कैसे है यह हमारा इमोसनी का साथ जोडा हुआ है आप useless बोलेगा हमें हमको Chinese बोल देगा और आप बोलेगा this is useless किसी को आप African बोल देगा और आप बोलेगा this is useless प्रियंका गांधी के लिए वो useless हो सकता है but croro notis का लोगों के लिए वो useless नहीं है आप किसी को बोल देगा वो South African जैसा दिखता है यार इसका मतलब क्या है, मतलब क्या है, you are completely advocating racism, और आपके लिए वो useless है, तो प्रियंका गांधी के लिए useful कुन सा है, सुनिया गांधी कतना बरा है, राहूल गांधी कतना बरा है, गांधी फैमिली कतना बरा है, that is useful, और हम लोग useless, यह क्या बात बताता है? झाल झाल झाल